हरिओम मेरे प्रिय वृषभ राशि के साथियों, 12 सितंबर 2024 का दिन वृषभ राशि के लिए किस प्रकार के ग्रहों के योग संयोग बनाकर लेकर आया है, किस प्रकार गुरु बृहस्पति से धन और भाग्य में होगी वृद्धि, जानेंगे हम इस वीडियो में इस दैनिक राशिफल के बारे में। तो वीडियो के अंत तक बने रहे। शुरुआत करेंगे रोज की तरह पंचांग से साथियों। तो 12 सितंबर का दिन गुरुवार का दिन है। गुरु बृहस्पति को समर्पित ये दिन है। चंद्रमा का संचार जो है धनु राशि में रहेगा, जिससे गुरु बृहस्पति अत्यधिक पावरफुल हो जाएंगे अपनी ही राशि में चंद्रमा और गुरु के होने से। भाद्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि बनेगी और इस तिथि को आयुष्मान योग बन रहा है, सौभाग्य योग बनेगा और मूल नक्षत्र देखने को मिलेगा। जिन सभी के संयोग से इस दिन का महत्व वृषभ राशि के लिए वैदिक ज्योतिष के अनुसार बेहद सुखदाई और शुभ योगों का फायदा आपको कुछ इस प्रकार मिल सकता है। जैसे कि आज के दिन धन से संबंधित आपकी रणनीतियां काम करेंगी, जीवन में खुशियां ही खुशियां होंगी और कुंडली में गुरु बृहस्पति की स्थिति को देखा जाए तो सृष्टि के पालनहार भगवान विष्णु की विशेष कृपा भी आप पर बनी रहेगी, जिससे वृषभ राशि के सुख समृद्धि और सौभाग्य में वृद्धि होगी। आइए जानते हैं 12 सितंबर का दिन आप लोगों के लिए किस प्रकार लकी रहेगा। इस दिन आपका भाग्य 90% साथ देगा। अति उत्तम भाग्य आज आपके साथ बना हुआ है। आपका लकी कलर प्रॉपर येलो रहने वाला है, जिससे आप इस दिन की सौभाग्य को बढ़ा सकते हैं साथियों। तो इस दिन पीले कलर के वस्त्र जरूर पहनें। गुरुवार 12 सितंबर को सौभाग्य योग के प्रभाव से और विष्णु भगवान के आशीर्वाद से वृषभ राशि को हर कार्य में सफलता मिलेगी, इनकी खूब तरक्की होगी। नौकरी और कारोबार में आपके सभी कार्य पूर्ण होने से आपका मन प्रसन्न रहेगा। आपकी धन संपत्ति वैभव में वृद्धि होने से आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। नई कार्य योजनाएं पूर्ण होंगी। साथ ही गुरुवार का दिन गुरु बृहस्पति की कृपा से आपके वैवाहिक जीवन को सुखमय बना सकता है। वृषभ राशि के लोगों को करियर में भी लाभ होगा, चाहे वो नौकरी करते हैं या फिर खुद का बिजनेस करते हैं। आपको दिन ये आप ये दिन जो आपके लिए संतोषदायक रहने वाला है। शांति के साथ आनंद में बीतेगा पूरा दिन। राजनीति क्षेत्र में किए गए प्रयासों में आपको सफलता मिलेगी। शासन और सत्ता से भी आपको हर प्रकार का सहयोग प्राप्त होता हुआ नजर आ रहा है। करियर में आपके लिए कुछ नए अनुबंध बन सकते हैं। आपकी पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। रात्रि में कुछ अप्रिय व्यक्तियों से मिलने से अनावश्यक कष्ट आपको हो सकता है, तो ऐसे किसी भी व्यक्ति से रात को ना मिले। साथ ही संतान पक्ष के लोगों से आपको खुशी मिलेगी और स्वास्थ्य के प्रति आपको सचेत रहने की आवश्यकता है। कार्य का अत्यधिक आप पर बोझ बना रहेगा। स्किन से संबंधित और पेट से संबंधित छोटी मोटी बीमारी आपको हो सकती है, लेकिन इन सभी दुष्प्रभावों को दूर करने के लिए इस दिन हल्दी के पानी से स्नान करें। गुरु बृहस्पति को प्रसन्न करने के लिए केले के वृक्ष की पूजा करें। अगर आप ये नहीं कर सकते तो पीली वस्तुओं का जैसे केले, चने, गुड़ इत्यादि का दान करें और उनका सेवन आज के दिन करें, मंगलकारी होगा।